जी हाँ, नमस्कार मेरे प्रिय साथियों और दोस्तों, आपके अपने यूट्यूब चैनल पर आप सभी साथियों का एक बार पुनः बहुत बहुत स्वागत, अभिनंदन, अभिवादन। REET पेपर आउट प्रकरण को लेकर अब नया तुल पकड़ता हुआ नजर आ रहा है। पेपर आउट को लेकर संपूर्ण कड़ी दर कड़ी हम आपको इस वीडियो के माध्यम से समझाएंगे कि कहां से पेपर आउट हुआ, कितने स्तर तक पेपर आउट हुआ और किन किन की साजिश इसमें रही। शिक्षा संकुल से पेपर आउट होना एक बहुत बड़ा सवाल या निशान यहाँ पर पैदा करता है। संपूर्ण अपडेट की ओर आगे बढ़े उससे पहले आपसे निवेदन है कि कि दोस्तों आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में लाइक कीजिएगा, अधिक से अधिक संख्या में शेयर कीजिएगा, क्यों अभी वो नया मोड आना बाकी है पेपर आउट प्रकरण में, जो आ, कुछ भी हो सकता है उस मोड के बाद में। तो आपसे सभी से उम्मीद है कि वीडियो को निवेदन है आपसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। बाकी कोई भी वीडियो के लिए मैं आपको नहीं कहता, इसके लिए बार बार कह रहा हूँ शेयर कीजिएगा। क्या पता किसी की अंदर की आत्मा जाग जाए और वो एक नई आंदोलन की रूपरेखा वहाँ से तय हो सकती है। और झुंझुनू से जाखड़ जो कि भारतीय सेना में अच्छी खासी रैंक पर थे और आज ग्यारहवां दिन उनका अनशन का चल रहा है। उनके साथी की तबीयत अचानक भयंकर खराब हो गई, उनको जयपुर रेफर किया गया। झुंझुनू के बीडी के हॉस्पिटल में वो खुद भर्ती हैं, उनकी सेहत में भी लगातार गिरावट हो रही है। तो आप सभी से निवेदन है कि एक आपका लाइक और एक आपका शेयर यहाँ पर बहुत कुछ कर सकता है। साथियों संपूर्ण अपडेट आपको बता रहा हूँ, ये देखिए सबसे पहले REET पेपर लीक राजस्थान शिक्षा बोर्ड अजमेर के अध्यक्ष डीपी जारोली से शुरू होता है। जी हाँ, पूरी कड़ी आप समझिए, पूरी कड़ी आपको मैं विस्तार से बताने जा रहा हूँ, ठीक है। डीपी जारोली अपने खास दोस्त रिटायर व्याख्याता प्रदीप पाराशर को जयपुर का जिला कोऑर्डिनेटर नियुक्त किया। पाराशर एक प्राइवेट व्यक्ति हैं जिनका किसी भी प्रकार से कोई संबंध नहीं है, सिर्फ और सिर्फ जयपुर में ही प्राइवेट कोऑर्डिनेटर को नियुक्त क्यों किया गया। और पाराशर ने अपने साथ चार प्राइवेट व्यक्तियों को ही डिप्टी कंट्रोलर नियुक्त कर रखा था, जिनमें एक जयपुर त्रिवेणी नगम से राम कृपाल मीणा था, जिसने 24 दिसंबर को एक लिफाफे में से पेपर निकाल लिया और उसने उदाराम बिश्नोई को पेपर बेचा। उदाराम ने 25 सितंबर को भजनलाल को पेपर दिया। अभी तक 35 गिरफ्तारियां हो चुकी हैं। ये एक चैन बन चुकी है, एक कड़ी बन चुकी है जो यहाँ पर पेपर आउट हुए हैं। जबकि प्रेस कॉन्फ्रेंस में यह नहीं बताया गया कि जिस जगह प्रिंटर लगाकर पेपर बेचा गया वहां कितने स्तर तक पेपर बेचा गया। अभी यह अनुमान लगाना भी संभव नहीं है कि कितने व्यक्तियों के पास पेपर पहुंच गया है। दो दिन पहले पेपर लीक हो चुका था। सबसे बड़ा सवाल डीपी जारोली को किसका संरक्षक है, यहाँ पर संरक्षण है कि उनसे एक प्राइवेट जिला कोऑर्डिनेटर नियुक्त कर दिया। 26 लाख REET परीक्षार्थियों के भविष्य को दांव पर उन्होंने लगा दिया। अब कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन, सरावग एजुकेशन की ओर से लगाए गए गंभीर आरोप तथ्यों के आधार पर। सुनिए, राम कृपाल मीणा जिसकी खुद की जयपुर में कोचिंग है, उसको शिक्षा संकुल पर जाने की अनुमति किसने दी? क्योंकि पेपर आउट किसने किया? शिक्षा संकुल से राम कृपाल मीणा ने। ठीक है, राम कृपाल मीणा एक प्राइवेट कोचिंग का संचालक है, उसको शिक्षा संकुल में जाने की अनुमति किसने दी? और बड़ी बात, जो बोर्ड अध्यक्ष जारोली जी हैं, वो 25 तारीख को शिक्षा संकुल में देर रात क्यों पहुंचे और उस दिन, सॉरी 24 तारीख को, और उसी दिन पेपर आउट होना एक बहुत बड़ा सवाल या निशान है। देर रात बोर्ड अध्यक्ष का शिक्षा संकुल पहुंचना और देर रात वहां से पेपर का निकलना बहुत बड़ा सवाल या निशान। यहाँ पर इनकी राम कृपाल मीणा की जयपुर में प्राइवेट कोचिंग के मालिक हैं, तो ये सबसे बड़ा सवाल है कि इस कोचिंग वाले ने अपने कितने स्टूडेंट्स को पेपर दिया होगा, जहाँ पर पेपर रखे हुए थे वहाँ पर कोई सिक्योरिटी क्यों नहीं थी, शिक्षा संकुल में सीसीटीवी लगे होंगे, क्या उनकी फुटेज खंगाली गई, किसकी परमिशन के अंतर, किसकी परमिशन से वो अंदर गया पेपर के पास 24 सितंबर को। पेपर का पैकेट खोलकर और पेपर की सील पैक करके उसमें से पेपर निकालकर बाहर आ गया, किसी को पता तक नहीं चला। क्या रीट जैसी बड़ी भर्ती सत्ताईस, पच्चीस लाख अभ्यर्थियों ने इसकी परीक्षा दी, क्या उनकी, उनके भविष्य को इतने दांव पर रखा कि वहाँ पर किसी भी प्रकार की कोई सिक्योरिटी नहीं रखी गई? जिसकी खुद की कोचिंग है उसने अपनी कोचिंग में वह पेपर नहीं बांटा होगा, ये सबसे बड़ा सवाल है। इन सवालों के जवाब दे दो, हम मान लेंगे कि सरकार लिप्त नहीं है। एसओजी खुद बोल रही है कि यह व्यक्ति पहले से भी अन्य परीक्षाओं में लिप्त था, ऐसे व्यक्ति को जहां पर पेपर रखे गए हैं वहां पर किसने जाने दिया? आपको पता है कि पेपर जिस दिन होता है उससे पहले जहां पर पेपर रखे जाते हैं हर कोई व्यक्ति वहां पर नहीं पहुंच सकता, अपनी आईडी और परमिशन लेके ही जा सकता है। तो वहां पर राम कृपाल ने किसकी परमिशन ली, कौन से अधिकारी ने, किस विभाग ने उसको वहां पर जाने की परमिशन दी, सबसे बड़ा सवाल। असल बात यह है कि राम कृपाल, भजन लाल, बत्ती लाल मीणा, यह सब तो प्यादे हैं, असली वजीर तो कोई और ही है, जिसमें शिक्षा मंत्री ने तो इस्तीफा दे दिया है और खुद वो बड़ा प्यादा थे, बोर्ड अध्यक्ष खुद इसमें बड़ा प्यादा है क्योंकि बोर्ड अध्यक्ष देर रात को वहां पर पहुंचे। ये सबसे बड़ा सवाल क्यों गए? और आपके पास अगर इन सभी सवालों में से एक का भी जवाब है तो आप मुझे बताएं। व्हाट्सएप नंबर दिया गया, इस पर आप यहां पर कमेंट कर सकते हैं। किसी भी एक सवाल का आपके पास में जवाब है इससे रिलेटेड तो आप हमें ज़रूर बताइएगा इस भर्ती से रिलेटेड। ये एक व्हाट्सअप नंबर यहाँ पर जारी किया गया है, इसके ज़रिए आप बताएं और आपके पास में अन्य कोई सवाल है वो भी आप बताएं। और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। और झुंझुनू के जो जाबाज सैनिक हैं, फौजी हैं, जो ग्यारहवें दिन आमरण अनशन पर बैठे हैं, वो भी यही सवालों के जवाब सरकार से मांग रहे हैं और सीबीआई जांच में इसका खुलासा होगा और निश्चित है अब बीजेपी ने भी इस बाबत में कमर कस ली है, अब सरकार के पसीने छूटने हैं, ये इसमें निश्चित हो चुका है। कितने दिन तक सीबीआई जांच से इनकार करेगी और आगामी पाँच साल बाद में सरकार चेंज होती है, अभी सरकार चेंज होगी, लगभग डेढ़ पौने दो साल बचा हुआ है, उसके बाद में बीजेपी इसकी जांच करवा लेगी। तो कोई इसमें लिप्त था अच्छे खासे नंबर लेकर वो ये निश्चिंत ना हो जाए कि मेरे को नौकरी मिल चुकी है, अभी बहुत कुछ इसमें होना बाकी है, अभी तो ट्रेलर है, बहुत कुछ होना इसमें बाकी बचा हुआ है, ठीक है। और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर कीजिएगा साथियों। यहाँ पर देख सकते हैं राम।